Agro India Limited ने फॉरफीट किए हैं 150 शेयर्स जिनकी फेस वैल्यू है रुपीज़ टेन पर शेयर और इनको इशू किया गया था by the company at a premium of rupees five per share. इनको इसलिए फॉरफीट किया गया क्योंकि कंपनी को इन शेयर्स पर allotment मनी जो कि रुपीज़ एट पर शेयर है और इसमें रुपीज़ फाइव प्रीमियम के भी इंक्लूडेड हैं, ये नहीं मिले। इसके अलावा कंपनी को इन शेयर्स पे फर्स्ट कॉल जो कि रुपीज़ टू पर शेयर है वो भी नहीं मिली और साथ के साथ उसको फाइनल कॉल जो कि रुपीज़ थ्री पर शेयर है वो भी नहीं मिली। तो जो डिफ़ॉल्टर है उसने ना allotment दिया, ना फर्स्ट कॉल दिया और ना ही फाइनल कॉल दिया। और क्योंकि प्रीमियम जो है allotment के साथ लिया जा रहा था तो इसका मतलब उसने सिक्योरिटी प्रीमियम भी कंपनी को नहीं पे किया है। फिर इन फॉरफीट किए हुए शेयर्स में से कंपनी ने केवल हंड्रेड शेयर्स को ही रीइशू किया at the rate rupees fourteen per share. आपको बच्चों Journal एंट्रीज बनानी है for the forfeiture of these shares and for the reissue of these shares. और तीसरी एंट्री जो कही नहीं गई है लेकिन आपको बनानी है, that is for the gain on reissue of these shares. ठीक है बच्चों, तो बच्चों यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि उसने allotment नहीं पे किया है जो कि रुपीज़ एट पर शेयर है, इसमें तीन कैपिटल के पैसे हैं और रुपीज़ फाइव जो है वो प्रीमियम का है। फर्स्ट कॉल जो रुपीज़ टू की है उसमें वो पैसा कैपिटल का ही होगा। फाइनल कॉल जो रुपीज़ थ्री है वो उसमें भी पैसा कैपिटल से रिलेटेड ही होगा, क्योंकि प्रीमियम का जो भी रुपीज़ फाइव था वो तो allotment पे दिया जाना था। तो ये तो वो पैसा है जो उसने नहीं दिया। अब उसने दिया कितना है ये समझिए। कैपिटल के तीन ये, दो ये, पाँच और तीन कैपिटल के ये आठ। तो कैपिटल के दस में से आठ तो नहीं मिले हैं, तो कैपिटल के मिले हुए पैसे कितने हैं? दो, और जो कि एप्लीकेशन मनी ही होगा, क्योंकि allotment से पहले तो एप्लीकेशन ही होता है, है ना बच्चों। तो ये है ओवरऑल इसका सारा डिस्क्रिप्शन कि उसने क्या क्या दिया और क्या नहीं दिया। ठीक है बच्चों, अब रही बात शेयर्स को फॉरफीट करने की एंट्री। तो जब शेयर्स को फॉरफीट किया जाएगा तो शेयर कैपिटल अकाउंट तो डेबिट होता है बच्चों शेयर की कॉल्ड अप वैल्यू से, जो कि इस क्वेश्चन में है रुपीज़ टेन पर शेयर और नंबर ऑफ शेयर है वन फिफ्टी, तो वन फिफ्टी इंटू टेन होता है बच्चों फिफ्टीन हंड्रेड। अब क्योंकि सिक्योरिटीज़ प्रीमियम नहीं मिला है तो उसको भी डेबिट करना पड़ेगा। सिक्योरिटीज़ प्रीमियम अकाउंट डेबिट होगा बच्चों वन फिफ्टी इंटू फाइव से, यानी कि रुपीज़ सेवन फिफ्टी से। अब कॉल्स इन अरियर को आपको क्रेडिट करना है। अगर आप कॉल्स इन अरियर क्रेडिट नहीं करेंगे तो फिर वो सारी इंस्टॉलमेंट्स क्रेडिट करनी पड़ेंगी अलग अलग, जो जो नहीं मिली हैं। अभी आप टोटल आठ तो दस और तीन तेरह, यानी total thirteen rupees per share company को नहीं मिला। इंटू वन फिफ्टी करिएगा, जो कि निकल कर आता है बच्चों <clears throat> फिफ्टीन इंटू थर्टीन होता है, फिफ्टीन इंटू टेन होता है one fifty, fifteen into three होता है बच्चों फोर्टी फाइव, तो वन नाइन फाइव जीरो आ जाएगा बच्चों, जो पैसा कंपनी को नहीं मिला। ठीक है बच्चों, अब जो मिला है उसके लिए आप फॉरफिट शेयर अकाउंट को क्रेडिट करिए या शेयर फॉरफीचर अकाउंट को क्रेडिट करिए। ठीक है बच्चों, मैं यहाँ पे सिर्फ फॉरफीचर लिख रहा हूँ या शेयर फॉरफीचर लिख देते हैं, टू शेयर फॉरफीचर अकाउंट। जितना पैसा वो दे चुका है one fifty into two that is three hundred. Clear है बच्चों ये एंट्री? अब बात करते हैं about the reissue of forfeit shares. तो इनमें से केवल हंड्रेड शेयर्स को ही रीइशू किया गया है और ये नहीं बताया गया उनको कितने रुपीज़ पेड अप माना है, तो वो अंडरस्टूड है जितना रुपीज़ कॉल्ड अप था पर शेयर और वो था टेन, तो कैपिटल में इसको हमें टेन ही लेना है at the time of reissue. जितना रुपीज़ कॉल्ड अप था at the time of forfeiture उतना ही रुपीज़ पेड अप होगा at the time of reissue of share. तो रुपीज़ टेन तो आपको लिखना है पर शेयर के हिसाब से कैपिटल में, और बैंक में लिखना है रुपीज़ फोर्टीन पर शेयर के हिसाब से। तो साफ नज़र आ रहा है कि शेयर प्रीमियम पे इशू किया गया है, क्योंकि पर शेयर कंपनी को मिल रहा है रुपीज़ फोर्टीन और जबकि उसकी पेड अप वैल्यू है केवल रुपीज़ टेन। ठीक है बच्चों, तो हंड्रेड इंटू फोर्टीन का तो उसको रीइशू किया गया और आपको हंड्रेड इंटू टेन डालना है कैपिटल में। तो अंडरस्टूड है कि कंपनी शेयर को प्रीमियम पे इशू कर रही है, री इशू कर रही है, दैट्स वाई यहाँ आ जाएगा हंड्रेड इंटू फोर। और याद रखिएगा केवल हंड्रेड शेयर ही री इशू करे गए हैं बाय द कंपनी, जबकि फॉरफिट किए गए थे वन फिफ्टी शेयर्स। तो ये हो गई बच्चों हमारी री इशू की एंट्री ऑफ these shares. अब बात करते हैं about the gain on reissue of these shares. तो बच्चों पहले मैं गेन निकाल के आपको बता देता हूँ। कंपनी को एक शेयर पे मिला हुआ है रुपीज़ टू पर शेयर। कंपनी ने री इशू के टाइम पे कुछ भी डिस्काउंट नहीं दिया, तो कंपनी को एक शेयर पे जो फ़ायदा हो रहा है वो हो रहा है रुपीज़ टू। और ऐसे ऐसे कंपनी ने कितने शेयर इशू करे हैं, हंड्रेड। तो कंपनी का टोटल गेन कितना हो गया, रुपीज़ टू हंड्रेड। ये हो गया कंपनी का gain on reissue of forfeit share. और गेन को जो है वो ट्रांसफ़र किया जाता है कैपिटल रिजर्व में, तो इसकी एंट्री बनेगी शेयर फॉरफीचर अकाउंट डेबिट। याद रखना बच्चों, gain on reissue of forfeit share capital gain होता है और कैपिटल गेन को कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफ़र किया जाता है। ठीक है, और गेन उन्हीं शेयर पे निकाला जाता है जिन शेयर्स को रीइशू किया गया है। अब जैसे यहाँ पर फिफ्टी शेयर्स रीइशू नहीं हुए हैं तो उनका फॉरफिट अमाउंट उसी में रहेगा फॉरफिट शेयर अकाउंट में ही, लेकिन जो शेयर रीइशू हो जाते हैं उनका फॉरफिट अमाउंट या तो डिस्काउंट अलाउ करने में यूज़ हो जाता है, और अगर वहाँ यूज़ नहीं हो रहा तो फिर बचा हुआ पैसा कैपिटल गेन मान के कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। ठीक है बच्चों।